कहानी सुनाओ इनाम पाओ में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। यह एकदम सच्ची घटना पर आधारित कहानी है। ट्रेन में ऐसी घटना घटी कि आप सोच नहीं सकते हैं। एकदम सच्ची घटना पर आधारित कहानी हम आपको सुनाने जा रहे हैं। अगर आपके पास कोई कहानी है तो आप हमें भेज सकते हैं। हम आपकी कहानी हमारे चैनल पर लोगों को सुनाएंगे और हमारे चैनल की तरफ से आपको एक गिफ्ट इनाम के तौर पर दिया जाएगा। और आप कमेंट भी अगर करते हैं, हम आपकी कमेंट देखते हैं, आपके कमेंट हमें अच्छे लगते हैं, हम आपके कमेंट के हिसाब से किसी एक को एक गिफ्ट इनाम के तौर पर भेजेंगे। हमने आपको दिखाया था कि हमारा और सारा बहुत सारा चैनल है जिस पर हम वीडियो अपलोड करते हैं और यह जो चैनल है यह आपके लिए ही बनाया गया है। सच्ची कहानी पर आधारित, भूतों की सच्ची कहानी हो गई, चुड़ैल, डाकनी, ब्रह्म डाकनी, ऐसी कई सारी घटनाएं हमारे गांव में घटती है जिस पर हम कहानियां बनाते हैं और हम उस कहानियों को आप तक लेकर आते हैं और आपको सुनाते हैं। यह भी कहानी एक सच्ची घटना पर आधारित है। ट्रेन में सफर कर रहे एक इंसान की कहानी है। ऐसे मैं अपने आप के ऊपर लेकर यह कहानी आपको सुनाने जा रहा हूं ताकि आपको समझ में आए कि यह कहानी कितनी सच्ची हो सकती है। आइए कहानी शुरू करते हैं। एक बार मैं ट्रेन में सफर कर रहा था। मुझे बहुत दूर का सफर करना था। मैंने रिजर्वेशन करा रखा था। मेरे सामने बर्थ पर एक बुजुर्ग बैठे हुए थे। ट्रेन लंबा सफर था और सामने बुजुर्ग बैठे हुए थे। मैं भी एक पुस्तक लेकर पढ़ाई करने लग गया। कहानी का बुक था और मैं पढ़ रहा था उस कहानी को। भूतिया कहानी थी, मजा आ रहा था, मनोरंजन करते हुए हम जा रहे थे, कहानी पढ़ रहे थे। बुजुर्ग सामने बैठे हुए काफी देर से हमें ही देख रहे थे, मैं भी उनको देख रहा था। रात का समय था, ट्रेन पूरी रफ्तार में दौड़ी चली जा रही थी, पूरी रफ्तार में थी। रात का समय था, सुनसान रास्ते थे और मैं अपने बुक पढ़ने में पूरा मशगूल था। और वो वृद्ध अचानक लेट से गए थे, सोने की मुद्रा में थे और सभी सो चुके थे। अचानक ट्रेन की जोर से हॉर्न की आवाज सुनाई देने लगी और ट्रेन रुक गई। मैंने सोचा कि चलो बाहर देखते हैं, कोई शायद स्टेशन होगा इसलिए ट्रेन रुक गई है। जब मैंने खिड़की के बाहर देखा तो देखता हूं क्या हूं कि वहां कोई ऐसा स्थान नहीं है, पूरे दूर दूर तक घुप अंधेरा, कुछ नहीं। खिड़की के बाहर कुछ नहीं था, कोई स्टेशन नहीं है, दूर दूर तक सिर्फ अंधेरा ही अंधेरा था। मैंने देखा मेरे सामने वाले बुजुर्ग भी उठकर बैठ गए थे और थोड़े से डरे हुए महसूस कर रहे थे।
पर मैंने उतना कुछ ध्यान उनकी तरफ नहीं दिया। फिर ट्रेन की हॉर्न बजी और ट्रेन चलने को रवाना हो गई। मुझे टॉयलेट लगा, मैं टॉयलेट रूम की तरफ चल दिया। मैं टॉयलेट रूम से थोड़ा सा पहले देखता क्या हूं कि एक लड़की ट्रेन के दरवाजे के पास खड़ी है और ट्रेन के बाहर देख रही थी। मेरी धड़कनें तेज हो गई। लड़की के देखने में बहुत काफी कुछ सुंदर थी, उसका चेहरा काफी कुछ अच्छा था, पूरा शरीर एकदम खूबसूरत हसीना की तरह थी, जिसे देखकर कोई भी इंसान अपना आपा खो सकता था। फिर भी मैं टॉयलेट की तरफ बढ़ गया। टॉयलेट करने के बाद मैं जब बाहर आया तो देखा वह लड़की वहां पर नहीं थी। मेरे मन में बहुत अरमान थे, परंतु सारे अरमान टूट गए थे। मैं अपनी सीट की तरफ चल दिया। दोनों तरफ देखते जा रहा था कि शायद कहीं इसी में से उठकर आकर खड़ी हुई होगी और फिर जाकर बैठ गई। इतनी खूबसूरत थी कि मैं बयां नहीं कर सकता उस लड़की की खूबसूरती को। मेरी दोनों तरफ देखते देखते जब मैं अपनी सीट के पास पहुंचा तो मेरी आंखें फटी की फटी रह गई, क्योंकि मेरे सीट पर ही वह लड़की आकर बैठी हुई थी। जब मैं उस लड़की को देखकर अपने अंदर के अरमान को जगा रहा था, मैं शादी तक के मेरे अरमान हो गए थे, सहनाइयां बजने लगी थी, मेरा जीवन उथल पुथल हो गया था, पूरा धड़कने मेरी जोर जोर से चल रही थी। आप सोच सकते हैं कि आपके पास अगर कोई सामने आपके बर्थ पर ही खूबसूरत लड़की आकर रात के दो या तीन बजे के करीब बैठी हो तो आपको कैसा अनुभव होगा। मुझे भी वैसा लग रहा था। वह लड़की मुझे देखकर मुस्कुराई, मुझे और ज्यादा खुशी होने लगी, मैं मेरे अरमान और हिलकोरे मारने लगे। फिर भी मैं अपने आप को शांत किया, सोचा कि कुछ बात करूंगा, पर हिम्मत नहीं जुटा पाया। मैं उससे बात करने का हिम्मत मेरे अंदर नहीं हो पाई। फिर भी मैं वहां बैठ गया, परंतु दो मिनट बाद वह लड़की उठी वहां से और वापस ट्रेन के गेट की तरफ चल दी। मुझे थोड़ा सा अजीब सा फील हुआ, फिर भी मैं उसकी तरफ देखने लगा। वह जाते हुए मुझे हाथ हिलाकर इशारा कर रही थी बुलाने के लिए। मैं सोचा कि चलो, मेरे अंदर जो अरमान थे वो और ज्यादा कूदने लगे, फूटने लगे। मैंने सोचा चलो आज तो ऐसा मौका जीवन में पहली बार आया है कि मैं ट्रेन में सफर कर रहा हूं, और मैं कई बार ट्रेन में सफर कर चुका था, परंतु मुझे ऐसे कई मौके प्राप्त हुए नहीं थे। और इस जीवन में पहली बार ऐसे मौके प्राप्त हुए थे कि कोई लड़की मुझे सामने से रात के तीन बजे बुला रही थी और वो भी जा रही थी गेट की तरफ, वहां वॉशरूम था। मैं काफी कुछ मेरे मन में चल रहा था, आप समझ सकते हैं, मेरे मन में ऐसे कई सारे उथल पुथल चल रहे थे। मैं जो उठकर जाने के लिए तैयार हुआ, तभी मेरी नजर उस बुजुर्ग पर पड़ गई। बुजुर्ग की आंखों में डर था और न जाने वो आंखों से इशारा कर रहे थे कि मत जाओ।
फिर भी मेरे अंदर जो हिलकोरे मार रहे थे मैं उसे रोक नहीं पाया और मैं उस लड़की के पीछे लपक लिया। जब मैं गेट के पास पहुंचा तो वहां लड़की नहीं थी। मैं टॉयलेट की तरफ रवाना हुआ कि टॉयलेट में होगी। मैं वहां भी खोल के टॉयलेट का दरवाजा देखा, परंतु वह लड़की नहीं थी। मैं एक कंपाउंड से दूसरे कंपाउंड, दूसरे से तीसरे कंपाउंड दौड़ते हुए यहां से वहां तक नजरें फेर रहा था कि कहीं तो होगी, परंतु कहीं नहीं थी। मैं हर दरवाजे को पीट रहा था, खोल रहा था, परंतु लड़की कहीं नहीं थी। मैं हैरान परेशान होकर अपने बर्थ पर आकर बैठ गया। ट्रेन की हॉर्न की आवाज सुनाई दी। ट्रेन धीमी हुई और स्टेशन आ गई। स्टेशन पर ट्रेन रुक गई। वह बुजुर्ग वहां से उठे और मेरी तरफ देखते हुए सिर्फ इतना कहा कि आज तुम बच गए, दोबारा ऐसी गलती मत करना, अन्यथा तुम जीवन में कभी दोबारा कुछ देख नहीं पाओगे। और वह बुजुर्ग उसी स्टेशन पर उतर गए। मैं आज भी उस बात को सोचता हूं तो सहम जाता हूं कि आखिर वह लड़की गई कहां और वो लड़की थी कौन और मुझे बुलाई। परंतु उस बुजुर्ग के इशारे से जो मैं थोड़ी देर के लिए रुक गया, क्या यही मेरे जीवन के लिए अच्छा था? क्या मैं इसी के कारण बच पाया? यह सब सोचकर मैं अपने जीवन में कभी-कभी सहम सा जाता हूं और ट्रेन में मैं जब सफर करता हूं तो थोड़ी सी सहमत मुझे होती है। और रात में तो मैं बिल्कुल ही अपने सीट को छोड़कर कहीं नहीं जाता, अपने सीट पर ही बैठा रहता हूं और मैं किसी से कोई बात नहीं करता, चुपचाप अपने गंतव्य को चला जाता हूं। मेरी कहानी अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा, शेयर अवश्य करिएगा। और आपके पास कोई वीडियो है, आपके पास कोई कहानी है तो आप अवश्य हमें सुनाइएगा, हम आपकी कहानी लोगों को सुनाएंगे। कहानी कैसी लगी आप एक बार अवश्य कमेंट करके बताइएगा। और अगर कमेंट पसंद आता है, कहानी आपकी पसंद आती है, हमारे चैनल आपको गिफ्ट देंगे। आप उस गिफ्ट का वीडियो भी हमें बनाकर भेज सकते हैं, हम वीडियो भी आपके पब्लिश करेंगे हमारे चैनल पे और आपको खूब मजा आएगा। हमारे चैनल के साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद।